Welcome to CLC Judicial. ये आपके लिए अब गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। दो दो एग्ज़ाम यूपी पीसीएस और छत्तीसगढ़, ये दोनों अनाउंस हो चुके हैं। और आप देखेंगे, मैं कुछ चीज़ें आजकल तो आप देखेंगे इंटरनेट पे हर कोई अपने अपने डिफरेंट व्यू पॉइंट्स के साथ, और उनमें सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि जो फ्रेशर्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उन्हें सही मार्गदर्शन और सही डायरेक्शन नहीं मिल पाता। अब आपको कोई कहेगा कि आप सिर्फ एक ही एग्ज़ाम की तैयारी करो, एक ही की अच्छे से कर सकते तैयारी। कोई कहेगा कि नहीं, कुछ और स्टेट्स की तैयारी करो। तो इस सिलसिले में मैं आपके सामने कुछ पॉइंट्स रखना चाहूँगा और उन पॉइंट्स के मद्देनज़र आप खुद तय करें कि आपको क्या करना है। जैसे देखिए, अगर आप किसी एक स्टेट की तैयारी करते हैं तो फॉर एग्जांपल ये 32 बिहार, इसकी वैकेंसी अब कब आएगी कुछ नहीं पता। यूपी की भी वैकेंसी काफ़ी दिनों के बाद आई। झारखंड की करें, Delhi की करें, किसी दूसरे स्टेट की करें, तो पॉइंट इज कि अगर आपका एग्ज़ाम के बारे में पता है कि दो चार महीने में एग्ज़ाम होना है तो सीरियसनेस अपने आप आ जाती है, अपने आप ही पढ़ाई होने लगती है। और जब एग्ज़ाम का ही ना पता तो स्वाभाविक है कि सीरियसनेस वो रह नहीं पाती और इतने में एग्ज़ाम अनाउंस हो जाता है और आपकी तैयारी अच्छी नहीं हो पाती। तो ये एक सबसे बड़ा खामियाजा, सबसे बड़ा ड्रॉ पॉइंट, वीक पॉइंट, अगर आप किसी सिंगल स्टेट पे डिपेंडेंट हैं। नंबर टू, कि किसी कारण से, जैसे आपकी तबीयत ही खराब हो गई, कोई होनी अनहोनी हो गया, तो फिर आप वेट कीजिए, पता ना कितने सालों के बाद अगली वैकेंसी आएगी। तो ये जो टाइम गैप जो गुजरता है, उसमें वो टाइम गैप इतना लंबा होता है कि जो पढ़ने का जो जुनून और जोश, वो सबका सब ठंडा हो जाता, आपकी सारी एनर्जी चली जाती है, स्टेमिना नहीं रहता। तो these are the side effect of preparing for single exam. रही बात कि आप अधिकतर स्टेट्स की वैकेंसी अप्लाई कर रहे हैं, जैसे यूपी भी दे रहे हैं, झारखंड भी दे रहे हैं, Delhi का निकला, बिहार का निकला, झारखंड का आप दे रहे हैं, तो इससे आपको एडवांटेज क्या होता?
इन सारे एग्जाम्स में आप देखेंगे कि बहुत सारे कॉमन सब्जेक्ट होते हैं, तो उस कॉमन सब्जेक्ट की तैयारी आपकी अपने आप नेचुरल तरीके से बेहतरीन तैयारी हो जाती है। अब IPC आप चाहे यूपी के लिए पढ़ें या छत्तीसगढ़ के लिए पढ़ें या किसी और स्टेट के लिए पढ़ें, तैयारी मोर और लेस लगभग वही है। कुछ लोकल लॉज एडिशनल हो जाते हैं, थोड़े बहुत चेंजेज होते हैं syllabus में, लेकिन अगर मल्टी स्टेट आप अपीयर हो रहे हैं तो बाई चांस किसी स्टेट के एग्जाम में कोई ऊंच नीच, कोई होनी अनहोनी हो गई तो आपके पास अगली दूसरी अपॉर्चुनिटी फिर है। सेकंड की आपके दो चार महीने के गैप पे, दो चार महीने पाँच महीने के गैप पे कोई ना कोई एग्जाम आपको मिलता रहेगा। तो पढ़ाई का सिलसिला आपका लगातार नॉन स्टॉप तरीके से चलता रहेगा। और मेरे व्यक्तिगत विचारों से आप मल्टी स्टेट की तैयारी करें वो ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए। बाकी आपको जो ठीक लगे, हमने दोनों चीज़ें बता दी, आप जिसमें भी कंफर्टेबल खुद को पाते हो वो ज़रूर करें। और आज का वीडियो खासकर मैंने पीछे एक वीडियो अपलोड किया था, बताया था कि UP PCS J के डिटेल syllabus की बातचीत करेंगे और एग्ज़ाम्स की तैयारी कैसे करें UP PCS J। ऐसा उम्मीद किया जा रहा है कि फरवरी 2023 में ये एग्ज़ाम होने चाहिए, फरवरी एंड तक या मार्च फर्स्ट वीक। अब देखिए कब होता है, अभी से तो कुछ कह पाना मुश्किल है। This is one. Number two की जो ऐसा देखा गया है कि UP PCS J के का जब पीटी का रिजल्ट निकलता है तो पीटी का रिजल्ट और मेंस का एग्ज़ाम टाइम गैप काफ़ी कम होता है, तो कम टाइम गैप की वजह से मेंस की अच्छी तैयारी नहीं हो पाती है और पीटी क्वालिफाई करने के बावजूद भी ये मौका आपके हाथ से निकल जाता है। तो इन हालातों में आप जो भी पढ़ें, थोरो पढ़ें, इस तरह से पढ़ें कि वो आपके पीटी के लिए भी हेल्पफुल हो, आपके मेंस के लिए भी हेल्पफुल हो, दूसरे स्टेट का एग्ज़ाम देना हो उसके लिए भी हेल्पफुल हो, जो कॉमन सब्जेक्ट है। आइए अब हम लोग syllabus की बात करते हैं। तो इसमें देखिए एक पेपर जीके का है, दो घंटे का टाइम, मैक्सिमम मार्क्स 150, और इसमें जो है पंद्रह कुछ बेयर एक्ट भी लगा दिए गए हैं, लॉ के भी पेपर जीके में इंक्लूड कर दिया गया है। अब जीके में जीके होना चाहिए, अब जीके में लॉ का पेपर इंक्लूड कर देना, लॉ के पेपर के लिए लॉ के पेपर में रखना चाहिए, लेकिन अब अभी इस तरह का सिलेबस कितने लोगों को पसंद आता है या नहीं आता, अब वो तो बात की चीज़ है, लेकिन अब यूपी पीसीएस ने इस तरह का सिलेबस बनाया है, एक थोड़ा अजीब सा तो ज़रूर है कि जीके के पेपर में लॉ का पेपर लगा देना। तो देखिए अब जो हमने लिख रखा है यहाँ पे, आप ये जो सिलेबस है यूपी पीसीएस के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड किया हुआ ऑथेंटिक सिलेबस है, आप इस पे रिलाई कर सकते हैं। और दिस पेपर जीके की मैं बात कर रहा हूँ 150 मार्क्स का है। This paper may include question based on topics relating to history of India and Indian culture. तो हिस्ट्री ऑफ इंडिया में आप वो सारी हिस्ट्री एंशियंट, मेडिवल, मॉडर्न को एक बार देख लेंगे। अगर पॉसिबल होगा तो एनसीईआरटी बुक्स ज़रूर देखेंगे। ज्योग्राफी ऑफ इंडिया, उसी तरह से इंडियन पॉलिटी के बारे में उतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आप लोग का है ही सिलेबस में, और प्री कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री थोड़ा पढ़ लेंगे तो आपका इंडियन पॉलिटी कवर हो जाएगा। चौथा टॉपिक है current national issues and topics of social relevance including sensitivity to persons with disabilities, senior citizens and offences on women and children with a special reference to the salient features of Right of Persons with Disability Act 2016। तो जो डिजेबल्ड हैं, जो सीनियर सिटीजन्स हैं और ऑफेंसेज अगेंस्ट वुमेन और चिल्ड्रन, तो नेशनल इशू जो न्यूज में हाल फिलहाल में हो तो न्यूज़ पेपर ज़रूर देखते रहिएगा। इससे संबंधित कोई उस तरह का मसला आता है तो वो ज़रूर होना चाहिए एग्जाम में। और पांचवा जो है maintenance and welfare of parents and senior citizens act. तो देखिए अब ये लॉ का पेपर लगा दिया गया, चौथा पेपर भी लॉ का ही है। डॉरी प्रोहिबिशन एक्ट लॉ का पेपर है जीके में। Protection of women from domestic violence act, ये भी लॉ का पेपर है जीके में। Sexual harassment of women at work place prevention prohibition and redressal act 2013, ये भी लॉ का पेपर है। Pre conception and pre natal diagnostic techniques prohibition of sex selection act 1994, ये भी लॉ का पेपर है। Medical termination of pregnancy act 1971, ये भी लॉ का पेपर है। Indecent representation of women prohibition act 1986 law का पेपर है। Protection of children from sexual offences act, POCSO act, ये भी लॉ का पेपर है। तो आप देखेंगे कि जो सीरियल नंबर 4 से लेकर ये फोर से लेकर आपके ये ट्वेल्व तक ये सारे लॉ के पेपर हैं। अरे लॉ के पेपर को जीके के पेपर में रखना और इस तरह का सिलेबस बनाना, अब चलिए कमीशन का डिस्क्रिप्शन है, वो जो चाहें जैसा चाहें सिलेबस बना सकते हैं, जैसा भी चाहें। अब जो भी उनकी विजडम रही हो, अब सिलेबस ऐसा है, सिलेबस वैसा है, इस तरीके का ये सब फजूल की चीज़ें हैं और इन चीज़ों पे मैं भी कोई कमेंट नहीं करना चाहता। ये सिलेबस आपके सामने है और आपको इस तरफ इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अपनी तैयारी करनी है। तो देखिए एक चीज़ और, आप निराश मत होइए, उम्मीद रखिए, हौसला बरकरार रखिए। मैंने जब माइनर एक्ट बिहार एपीओ की क्लासेस दी थी तो बहुत सारे स्टूडेंट्स माइनर एक्ट से काफ़ी परेशान थे। वो स्टूडेंट इस वीडियो को देखेंगे तो ज़रूर बताएंगे उनका माइनर एक्ट सबसे बेहतरीन हुआ। उनके एग्ज़ाम में 10 मिनट तो इसमें बर्बाद हुए कि बेस्ट सिक्स कौन सा क्वेश्चंस लिखें, क्योंकि उन्हें 12 आउट ऑफ 12 आते थे। माइनर एक्ट्स छः माइनर एक्ट थे, ज़्यादा क्लासेस नहीं हुई, एक महीने ही तकरीबन क्लासेस चली नॉन स्टॉप तरीके से। और तो पॉइंट इज दिस कि आप जो भी पढ़ें इस तरीके से पढ़ें कि उस टॉपिक पे कहीं से कोई भी क्वेश्चन आए तो आप उसे दावे के साथ बिल्कुल परफेक्टली करेक्ट तरीके से उसे सॉल्व कर सकते हैं। तो पढ़ाई उसको बोलते हैं। ये जो छोटे छोटे एक्ट हैं इनमें कुछ खास नहीं है, उंगलियों पे गिनती के कुछ चुनिंदा टॉपिक्स हैं, उन टॉपिक्स को आप कर लें। आप ये सीरियल नंबर फोर टू ट्वेल्व में स्कोरिंग करना बहुत आसान है, इसमें आप बहुत अच्छे स्कोर कर सकते हैं। हिस्ट्री, आप चाहे हिस्टोरियन बन जाए, हिस्ट्री तो आप देख ही रहे हैं, हिस्ट्री ऑफ इंडिया कितना वास्ट है, इंडियन कल्चर, ज्योग्राफी, तो हिस्ट्री में आप उतना अच्छा स्कोर कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे।
ऐसा भी देखा गया कि हिस्ट्री में सभी क्वेश्चंस बन जाते हैं। अब ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है आपकी तैयारी पर। आपको हिस्ट्री थॉरोली शुरू से अंत तक सारा याद करना पड़ेगा, ज़्यादा टाइम लगेगा उसमें। ज्योग्राफी में भी वैसा ही टाइम लगेगा। लेकिन ये जो चार से लेके बारह तक जो हैं, इनमें कम समय में आप बेहतरीन से बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। कुछ एक चुनिंदा इसके टॉपिक्स हैं, वो टॉपिक्स मैं आने वाले समय में अलग से वीडियो बना के इम्पोर्टेंट टॉपिक्स का अपलोड करूँगा। आ, फिर सीरियल नंबर थर्टीन में है इंडिया एंड वर्ल्ड के बारे में, इंडियन इकोनॉमी के बारे में, international affairs and institutions and development in the field of science and technology, communication and space के बारे में। तो ये फिफ्टीन टॉपिक्स हैं पीटी के लिए और इन फिफ्टीन टॉपिक्स से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये पेपर वन फिफ्टी मार्क्स का होगा और ये जो इसमें निगेटिव मार्किंग भी है, हम लोग बात करेंगे उसकी आगे। और इसमें इन्होंने कहा है यूपीपीसीएस वालों ने कि the nature and standard of questions in this paper will be such that a well educated person, not only educated, आप ध्यान दीजिए यहाँ पर, not only educated but well educated, well educated person, well educated person will be able to answer them without any specialized study. तो ये देखिए इन्होंने गोल मटोल करके लिखा हुआ है। अब स्पेशलाइज्ड स्टडी पीएचडी तक भी है। और वेल एजुकेटेड पर्सन भाई किसे कहेंगे, किस तरीके से कहेंगे? अब वेल शब्द एक लगा दिया है इन्होंने, अब वेल एजुकेटेड और एजुकेटेड, तो जहां तक मैं समझता हूं कि अगर हर कोई उसको आंसर, तो वेल वर्ड एटलीस्ट नहीं होना चाहिए। Educated person will be able to answer. Educated person means already that means कि भाई, लेकिन खैर एनीवे अब इस पे ज़्यादा कमेंट हम लोगों को नहीं करना है, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करना है। तो ये आपका पेपर वन हो गया, दो घंटे का टाइम होगा और वन फिफ्टी मार्क्स का, और ये फिफ्टीन टॉपिक से क्वेश्चंस होंगे। पेपर टू लॉ का है और इसमें day to day happening around India and the world, world भी particularly in legal sphere.
एक्ट एंड लॉज, ये भी आपको याद रखने हैं, मैं लाल पेन से इसको। और टेन लॉ के सब्जेक्ट्स हैं। पहला ज्यूरिस्प्रूडेंस, ज्यूरिस्प्रूडेंस बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, स्कोरिंग सब्जेक्ट है। दूसरा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, तीसरा current international affairs, fourth Indian constitution, fifth transfer of property act, six Indian evidence act, seven Indian penal code, eight civil procedure code, nine criminal procedure code, ten law of contract. तो मैं आने वाले समय में ज्यूरिस्प्रूडेंस के कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में आप क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, करंट इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप क्या करें, Indian Constitution में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिससे पीटी में क्वेश्चंस होंगे। अब आप आज ही नोट कर लीजिए। फंडामेंटल राइट और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, इनसे चार क्वेश्चंस होंगे, four questions, fundamental right and directive principles. उसी तरह से ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट, जैसे डिफिनीशन से क्वेश्चन हो सकता है, सेक्शन टेन से हो सकता है, डॉक्ट्रिन ऑफ इलेक्शन से हो सकता, मॉर्गेज से हो सकता, गिफ्ट से हो सकता। तो ऐसे में कुछ टॉपिक्स आपको अलग से वीडियो बना के, जैसे इंडियन Evidence Act में आपके रेस जेस्टे से हो सकता, आपके एडमिशन से हो सकता, डाइंग डिक्लेरेशन से हो सकता, कैरेक्टर से हो सकता, प्राइमरी सेकेंडरी एविडेंस से हो सकता, एकम्प्ली से। तो मैं अब इस वीडियो में करूंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, मैं अलग से वीडियोज बना के आप लोगों के लिए अपलोड करूंगा आने वाले समय में। IPC के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, सीपीसी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, सीआरपीसी के, ये सारे वीडियोज मैं बनाऊंगा। अब देखिए ओएमआर सीट मिलेगा, निगेटिव मार्किंग और पॉइंट थ्री थ्री मार्क्स वो डिडक्ट किया जाएगा अगर रॉन्ग आंसर है। अगर आपने एक से ज़्यादा आंसर मार्क कर दिया और एक सही भी है तो भी वो उस पर पेनाल्टी होगा और उसे रॉन्ग आंसर माना जाएगा। और अगर आपने उसे ब्लैंक छोड़ दिया तो पेनाल्टी नहीं होगी। साथ में ये भी कहा गया है कि एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए थर्टी फाइव परसेंट और अदर के लिए फोर्टी परसेंट मार्क्स सिक्योर करना आवश्यक है।
तो <clears throat> आप MCQ, my advice to you is कि आप देखिए गोल्डन स्ट्रेटजी, गोल्डन रूल कि ये सिलेबस प्रिंट आउट करा के आप अपने स्टडी रूम में चिपका दीजिए दीवालों पे। पेरेंट्स अगर नाराज होते हैं तो बोलिए कि ठीक है, आप जज बन जाएंगे तो पूरा पेंट अच्छे से करा देंगे। इन चीज़ों में आप सिलेबस आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। अब पता लगा कि आप टॉट पढ़ रहे हैं, टॉट है ही नहीं पीटी के सिलेबस में। आप कोई ऐसा चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं जो है ही नहीं सिलेबस में। तो इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना है कि आप जो पढ़ रहे हैं वो सिलेबस में है या नहीं है। This is number one. और ये तभी हो सकता है जब सिलेबस आपके सामने हो। कभी-कभी मिसमाइंड हो जाते, हम ऐसे टॉपिक पढ़ने की धुन में पढ़ने लगते हैं कि जिनका जो सिलेबस का पार्ट ही नहीं है, तो वो एग्जाम टाइम में जो उस पर आपका टाइम वेस्ट होता है, that is wastage of your time. तो इससे ज़रूर बचेंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि टॉट आपको नहीं पढ़ना है, जिस एग्जाम में टॉट सिलेबस में वहाँ के लिए ज़रूर पढ़ें। अब जैसे पीटी में ट्रस्ट नहीं है, इंडियन ट्रस्ट एक्ट, तो आपको नहीं पढ़ना है, तो सिलेबस का ज़रूर ध्यान रखें। और जैसे जो आप टॉपिक पढ़ें तो उस टॉपिक से क्या क्वेश्चंस हो सकते हैं, उन क्वेश्चंस की तैयारी एक बार ज़रूर कर लें। और एमसीक्यू अगर आप बनाते हैं तो सबसे पहले एमसीक्यू के लिए मैं कुछ आपको सजेस्ट करूंगा। जैसे आपने एमसीक्यू बनाया, जो आपका आंसर मान लीजिए रॉन्ग हो गया, तो आप ये फाइंड आउट करें कि why, why your answer became wrong. ये एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है। क्या आपने पढ़ा नहीं था? कभी-कभी जल्दबाजी में भी बहुत रॉन्ग होते हैं, तो आप गलतियां कहाँ करते, किस हिसाब से करते, उन चीज़ों पे ज़रूर वॉच रखें। जैसे जो स्टूडेंट्स का एमसीक्यू आप बना रहे हैं तो वो एमसीक्यू आपसे गलत हो गया तो क्यों गलत हो गया, और जो एमसीक्यू गलत हुआ उसे आप एक बार पढ़ लें, अपने कॉपी में नोट डाउन कर लें उन प्रोविजंस को। तो इससे जो छोटी-छोटी गलतियां आपकी होती हैं वो गलतियां नहीं होंगी और आपका एग्ज़ाम काफ़ी अच्छा होगा। हम लोग भी UP PCS J के लिए और छत्तीसगढ़ जे के लिए भी एक स्पेशल टारगेट बैच शुरू कर रहे हैं।
जिसमें हम लोग डिस्काउंट भी अच्छा खासा ऑफर कर रहे हैं अप टू फर्स्ट ट्वेंटी एडमिशन। और ये स्पेशल टारगेट बैच मंडे से स्टार्ट हो रहा, एडमिशन ओपन है, आज ही बैच अनाउंस हुआ। और उसकी जानकारी के लिए आप स्क्रीन पे लिखे हुए नंबरों पे फ़ोन करिए, जानकारी हासिल कर सकते हैं। हम लोगों का टारगेट है कि हर सब्जेक्ट से आपको एमसीक्यू दिया जाए, पढ़ाया इस तरीके से जाए, ये जितने टॉपिक वन टू फिफ्टीन लिखे हुए हैं इनसे एमसीक्यूज दिए जाएं। लॉ पेपर के जितने ये टेन पेपर हैं इनसे आपको एमसीक्यूज दिए जाएं। पढ़ाया जाए थोड़ा मॉडरेट तरीके से, इस तरह की पढ़ाई हो कि आपके मेंस के लिए भी हेल्पफुल हो, आपके पीटी के लिए भी हेल्पफुल हो। आ, हम लोगों का टारगेट है कि हर रोज़ 150 एमसीक्यूज देने का। और आप यकीन कीजिए अगर हर रोज़ आप 150 एमसीक्यूज करते हैं तो आपको आपका लेवल ऑफ परफॉर्मेंस क्या है, किस तरीके का है और कितनी मेहनत करने की ज़रूरत है। हम लोग सब्जेक्ट वाइज एमसीक्यूज कर रहे हैं, तो उससे ये होगा कि कौन से सब्जेक्ट में आपका स्कोरिंग कम हो रहा है, कौन से में अच्छा हो रहा है, किस में स्पेशल अटेंशन देने की ज़रूरत है, टाइम मैनेजमेंट वगैरह और इन सारे चीज़ों में आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो स्पेशल टारगेट बैच हम लोग मंडे से क्लासेज उसकी स्टार्ट हो जाएंगी और हेवी डिस्काउंट है up to twenty admission, first twenty admission. तो और उसकी जानकारी के लिए आप स्क्रीन पर लिखे हुए नंबरों पे फ़ोन कर ये जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे हम लोग। इधर काफ़ी दिनों से I was down with fever, अब थोड़ा सा ठीक हुआ हूँ मैं। यूट्यूब पर हम लोगों का रेगुलर सीरीज चल रहा है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, पिछले क्वेश्चन का भी वीडियो नहीं आया, होपफुली मंडे को शायद उसका वीडियो मैं पोस्ट कर दूं, मंडे या ट्यूसडे में। कल मैं छत्तीसगढ़ के लिए वीडियो पोस्ट करूंगा और छत्तीसगढ़ का भी बैच स्पेशल टारगेट बैच आपका स्टार्ट हो रहा, मन-, वो भी मंडे से ही स्टार्ट हो रहा। तो हम लोगों ने बड़ा अच्छा वो रखा हुआ है पैकेज अपना और सारी चीज़ें दे रहे हैं आपको, लॉ पेपर के भी ये सारे जो लिखे हुए हैं जीके में लॉ के पेपर, इन सब, सभी चीज़ों का कंप्लीट सपोर्ट प्रोवाइड। अब मैं अपने मुंह से अपनी तारीफ़ करने में उतना विश्वास नहीं रखता, आ, तो चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि हर लॉ स्टूडेंट के पास ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो पहुंच सके। Thanks for watching, see you again, till then bye bye.